द्रौपदी के स्वयंवर से अर्जुन और पांडवों से परास्त होकर कौरव, दुर्योधन, कर्ण आदि अपना समूह लेकर लौट आए। उनका कोई भी कुचक्र वहां न चल पाया। किंतु DHRITRASHTR से मिलकर वह पुनः क्या कुचक्र रचने लगे, जानते हैं इस अध्याय में। नमस्कार, मैं Abha Sharma Jawas. यदि आपको मेरा ये प्रयत्न सराहनीय लगा हो तो मुझे सब्सक्राइब करके प्रोत्साहित करें। DHRITRASHTR ने कहा, बेटा, मैं भी तो वही करना चाहता हूँ जैसा तुम दोनों चाहते हो, परंतु मैं अपनी आकृति से भी विदुर पर अपने मन का भाव प्रकट होने देना नहीं चाहता। इसलिए विदुर के सामने विशेषतः पांडवों के गुणों का ही बखान करता हूँ, जिससे वे इशारे से भी मेरे मनोभाव को न ताड़ सके। सुयोधन और कर्ण, तुम दोनों समय के अनुसार जो कार्य करना आवश्यक है समझते हो, वह मुझे भी शीघ्र ही बताओ। दुर्योधन बोला, पिताजी, आज अत्यंत गुप्त रूप से कुछ ऐसे चतुर ब्राह्मणों को नियुक्त करना चाहिए जिनके कार्यों पर हमारा पूर्ण विश्वास हो। हमें उनके द्वारा पांडवों में से कुंती और माद्री के पुत्रों में फूट डालने की चेष्टा करनी चाहिए, अथवा धन की बहुत बड़ी राशि देकर राजा द्रुपद उनके पुत्र तथा मंत्रियों को सर्वथा प्रलोभन में डालना चाहिए, जिससे पांचाल नरेश कुंती नंदन युधिष्ठिर को त्याग दें, उन्हें अपने घर और नगर से निकाल दें, अथवा वे ब्राह्मण लोग पांडवों के मन में वहीं रहने की रुचि उत्पन्न करें। वे अलग-अलग इन सभी पांडवों से कहें कि हस्तिनापुर का निवास आप लोगों के लिए अत्यंत हानिकारक होगा। इस प्रकार ब्राह्मणों द्वारा बुद्धि भेद उत्पन्न कर देने पर संभव है पांडव लोग अपने मन में वहीं पांचाल देश में ही रहने का निश्चय कर लें, अथवा कुछ ऐसे मनुष्य भेजे जाएं जो उपाय ढूंढ निकालने में चतुर तथा कार्य कुशल हों और प्रेम पूर्वक बातें करके कुंती पुत्रों में परस्पर फूट डाल दें, अथवा कृष्णा को ही इस प्रकार बहका दें कि वह अपने पतियों का परित्याग कर दे। अनेक पति होने के कारण उसका किसी में भी सुदृढ़ अनुराग नहीं हो सकता, अतः उनका परित्याग कराना सरल है। अथवा वे लोग पांडवों को ही द्रौपदी की ओर से विलग कर दें। ऐसा होने पर द्रौपदी को उनकी ओर से विरक्त बना दें।
अथवा राजन उपाय कुशल मनुष्य छिपे रहकर भीमसेन का ही वध कर डाले, क्योंकि वही पांडवों में सबसे अधिक बलवान है। उसी का आश्रय लेकर कुंती नंदन युधिष्ठिर पहले से ही हमें कुछ नहीं समझते। वह बड़े तीखे स्वभाव का और शूरवीर है। वही पांडवों का सबसे बड़ा सहारा है। राजन, उसके मारे जाने पर पांडवों का बल और उत्साह दोनों ही नष्ट हो जाएगा और वे राज्य लेने का प्रयत्न भी नहीं करेंगे। भीमसेन ही उनका सबसे बड़ा आश्रय है। भीमसेन को पृष्ठ रक्षक बनाकर ही अर्जुन युद्ध में अजय बन गए थे। यदि भीम ना हो तो वे रणभूमि में कर्ण की एक चौथाई के बराबर भी नहीं हो सकेंगे। भीमसेन के बिना अपनी बहुत बड़ी दुर्बलता का अनुभव करके वे दुर्बल पांडव हमें अपने से बलवान जानकर राज्य लेने का प्रयत्न नहीं करेंगे। राजन, अथवा यदि वे यहाँ आकर हमारी आज्ञा के अधीन होकर रहेंगे, तब हम NITI शास्त्र के अनुसार उनके विनाश के कार्य में लग जाएँगे। अथवा देखने में सुंदर युवती स्त्रियों द्वारा एक एक पांडव को लुभाया जाए और इस प्रकार कृष्णा का मन उनकी ओर से फेर दिया जाए। अथवा पांडवों को यहाँ बुला लाने के लिए राधा नंदन कर्ण को भेजा जाए और यहाँ लाकर विश्वसनीय कार्यकर्ताओं द्वारा विभिन्न उपायों से उन सबको मार गिराया जाए। पिताजी, इन उपायों में से जो भी आपको निर्दोष जान पड़े उसी से पहले काम लीजिए, क्योंकि समय बीता जा रहा है। जब तक वे राजाओं में श्रेष्ठ द्रुपद पर उनका पूरा विश्वास नहीं जम जाता, तभी तक उन्हें मारा जा सकता है। पूरा विश्वास जम जाने पर तो उन्हें मारना असंभव हो जाएगा। पिताजी, शत्रुओं को वश में करने के लिए यही उपाय मेरी बुद्धि में आते हैं। मेरा ये विचार भला है या बुरा, यह आप जाने अथवा कर्ण। कर्ण, तुम्हारी क्या राय है? कर्ण ने कहा, दुर्योधन, मेरे विचार से तुम्हारी ये सलाह ठीक नहीं है। गुरुवर्धन, ऐसे किसी भी उपाय से पांडवों को वश में नहीं किया जा सकता। वीर, पहले भी तुमने अनेक गुप्त उपायों द्वारा पांडवों को दबाने की चेष्टा की है, परंतु उन पर तुम्हारा वश नहीं चल सका। भूपाल, वे जब बच्चे थे और यहीं तुम्हारे पास रहते थे, उस समय उनके पक्ष में कोई नहीं था, तब भी तुम उन्हें बाधा पहुँचाने में सफल ना हो सके। अब तो वे विदेश में हैं, उनके पक्ष में बहुत से लोग हैं।
और सब प्रकार से उनकी बढ़ोतरी ही हो रही है। अतः अब वे कुंती कुमार तुम्हारे बताए हुए उपायों द्वारा वश में आने वाले नहीं हैं। पुरुषार्थ से कभी च्युत न होने वाले वीर, मेरा तो यही विचार है। अब वे संकट में नहीं डाले जा सकते। भाग्य ने उन्हें शक्तिशाली बना दिया है और उनके अपने पिता पितामहों के राज्य को प्राप्त कराने की इच्छा भी उनके मन में जाग उठी है। उनमें आपस में भी फूट डालना संभव नहीं है। जो एक राय होकर एक ही पत्नी में अनुरक्त है, उनमें परस्पर विरोध नहीं हो सकता। कृष्णा को भी उनकी ओर से फूट डालकर विलग करना असंभव है, क्योंकि जब पांडव लोग भिक्षाभोजी होने के कारण दीनहीन थे, उस अवस्था में कृष्णा ने उनका वरण किया। अब तो वे शक्तिशाली होकर स्वच्छ एवं सुंदर वेश में रहते हैं। अब वे क्यों उनकी ओर से विरक्त होगी? प्राय स्त्रियों का ये अभिष्ट गुण है कि एक स्त्री में अनेक पुरुषों से संबंध स्थापित करने की रुचि हो। पांडवों के साथ रहने में कृष्णा को यह लाभ स्वतः प्राप्त है, अतः उसके मन में भेद नहीं उत्पन्न किया जा सकता। पांचाल राज द्रुपद श्रेष्ठ व्रत का पालन करने वाले हैं, वे धन के लोभी नहीं हैं। अतः तुम अपना सारा राज्य दे दो तो भी यह निश्चय है कि वह कुंती पुत्रों का परित्याग नहीं करेंगे। इसी प्रकार उनका पुत्र धृष्टद्युम्न भी गुणवान तथा पांडवों का प्रेमी है। अतः मैं उन्हें पूर्वोक्त उपाय से वश में करने योग्य कदापि नहीं मानता। राजन, इस समय हमारे लिए एक ही उपाय काम में लाने योग्य है। ये पुरुषश्रेष्ठ पांडव जब तक अपनी जड़ नहीं जमा लेते तभी तक उन पर प्रहार करना संभव है। इसी से वे काबू में आ सकते हैं। तात, मैं समझता हूं तुम्हें भी यह राय पसंद होगी। जब तक हमारा पक्ष बड़ा चढ़ा है और जब तक पांचाल राज का बल हमसे कम है, तभी तक उन पर आक्रमण कर दिया जाए। इसमें दूसरा कुछ विचार न करो। राजन, गांधारी नंदन जब तक पांडवों के पास बहुत से वाहन, मित्र और कुटुंब भी नहीं हो जाते, तभी तक तुम उनके ऊपर पराक्रम कर लो। पृथ्वीपते, जब तक पांचाल नरेश अपने पराक्रमी पुत्रों के साथ हमारे ऊपर चढ़ाई करने का विचार नहीं कर रहे, तभी तक तुम अपना बल, विक्रम प्रकट कर लो। इसके लिए तुम्हें तभी तक अवसर है जब तक कि वृष्णिकुल नंदन श्री कृष्ण यदुवंशियों की सेना के साथ लिए पांडवों को राज्य दिलाने के उद्देश्य से पांचाल राज के घर पर नहीं आ जाते।
पांडवों के लिए श्री कृष्ण की ओर से धन, रत्न भांति भांति के भोग तथा सारा राज्य कुछ भी अदेय नहीं है। महात्मा भरत ने पराक्रम से ही पृथ्वी प्राप्त की है। इंद्र ने पराक्रम से ही तीनों लोकों पर विजय पाई। राजन, क्षत्रिय के लिए पराक्रम की ही प्रशंसा की जाती है। नृपश्रेष्ठ, पराक्रम करना ही शूरवीरों का स्वधर्म है। राजन, हम लोग विशाल चतुरंगिनी सेना के द्वारा राजा द्रुपद को कुचलकर शीघ्र ही यहाँ पांडवों को कैद कर लाएँ। ना साम से, ना दाम से, ना भेद की NITI से पांडवों को वश में किया जा सकता है। अतः उन्हें पराक्रम से ही नष्ट करो। पराक्रम से पांडवों को जीतकर इस सारी पृथ्वी का राज्य भोगो। नरेश्वर, इसके अलावा दूसरा कोई कार्य सिद्धि का उपाय मैं नहीं देखता। वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय कर्ण की बात सुनकर प्रतापी DHRITRASHTR ने उसकी बड़ी सराहना की और तदनंतर इस प्रकार कहा, कर्ण, तुम परम बुद्धिमान अस्त्र शस्त्रों के ज्ञाता और सूतकुल को आनंदित करने वाले हो। ऐसा पराक्रम युक्त वचन तुम्हारे ही द्वारा कहने योग्य है। परंतु मेरा विचार है कि भीष्म, द्रोण, विदुर और तुम दोनों एक साथ बैठकर पुनः विचार कर लो तथा कोई और बात सोच निकालो जो भविष्य में भी हमें सुख देने वाली हो। महाराज, तदनंतर महायशस्वी DHRITRASHTR ने भीष्म, द्रोण आदि संपूर्ण मंत्रियों को बुलवाकर उनके साथ उस समय विचार आरंभ किया। भीष्म जी बोले, मुझे पांडवों के साथ विरोध या युद्ध किसी प्रकार भी पसंद नहीं है। मेरे लिए जैसे DHRITRASHTR है, वैसे ही पांडु, इसमें संशय नहीं है। DHRITRASHTR जैसे गांधारी के पुत्र मेरे अपने हैं, उसी प्रकार कुंती के पुत्र भी हैं। इसलिए जैसे मुझे पांडवों की रक्षा करनी चाहिए, वैसे तुम्हें भी। भूपाल मेरे और तुम्हारे लिए जैसे पांडवों की रक्षा आवश्यक है, वैसे ही दुर्योधन तथा अन्य समस्त कौरवों की भी उनकी रक्षा करनी चाहिए। ऐसी दशा में मैं पांडवों के साथ लड़ाई झगड़ा पसंद नहीं करता। उन वीरों के साथ संधि करके उन्हें आधा राज्य दे दिया जाए। दुर्योधन की ही भांति उन कुरुश्रेष्ठ पांडवों के भी पिता और पितामह यही राज्य से आए हैं। तात दुर्योधन, जैसे तुम इस राज्य को अपनी पैतृक संपत्ति के रूप में देखते हो, उसी प्रकार पांडव भी देखते हैं। यदि यशस्वी पांडव इस राज्य को नहीं पा सकते तो तुम्हें अथवा भरतवंश के किसी अन्य पुरुष को भी वह कैसे प्राप्त हो सकता है?
भरत श्रेष्ठ, तुमने अधर्म पूर्वक इस राज्य को हथिया लिया, परंतु मेरा विचार है कि तुमसे पहले ही वे भी इस राज्य को पा चुके थे। पुरुष सिंह, प्रेम पूर्वक ही उन्हें आधा राज्य दे दो, इसी में सब लोगों का हित है। यदि इसके विपरीत कुछ किया जाएगा तो हमारी भलाई नहीं हो सकती। तुम्हें भी पूरा पूरा अपयश मिलेगा, इसमें संशय नहीं है। अतः अपनी कीर्ति की रक्षा करो। कीर्ति ही श्रेष्ठ बल है, जिसकी कीर्ति नष्ट हो जाती है उस मनुष्य का जीवन निष्फल माना गया है। गांधारी नंदन कुरुश्रेष्ठ, मनुष्य की कीर्ति जब तक नष्ट नहीं होती तभी तक वह जीवित है। जिसकी कीर्ति नष्ट हो गई उसका तो जीवन ही नष्ट हो जाता है। महाबाहो, कुरुकुल के लिए उचित इस उत्तम धर्म का पालन करो। अपने पूर्वजों के अनुरूप कार्य करते रहो। सौभाग्य की बात है कि कुंती के पुत्र जीवित हैं। यह भी सौभाग्य की बात है कि कुंती की भी मृत्यु नहीं हुई। और सबसे बड़े सौभाग्य का विषय यह है कि पापी पुरोचन अपने इरादे में सफल ना होकर स्वयं ही नष्ट हो गया। गांधारी कुमार, जब से मैंने सुना कि कुंती के पुत्र लाक्षागृह की अग्नि में जल गए तथा कुंती भी उसी अवस्था को प्राप्त हुई, तभी से मैं लज्जा के मारे जगत के किसी भी प्राणी की ओर आंख उठाकर देख नहीं सकता। नरश्रेष्ठ लोग इस कार्य के लिए पुरोचन को उतना दोषी नहीं मानते जितना तुम्हें दोषी समझते हैं। अतः महाराज, पांडवों का यह जीवित रहना और उनका दर्शन होना वास्तव में तुम्हारे ऊपर लगे हुए कलंक का नाश करने वाला है, ऐसा मानना चाहिए। कुरुनंदन, पांडव वीरों के जीते जी उनका पैतृक अंश साक्षात वज्रधारी इंद्र भी नहीं ले सकते। वे सब धर्म में स्थित हैं, उन सब का एक चित्त एक विचार है। इस राज्य पर तुम्हारा और उनका समान स्वत्व है, तो भी उनके साथ विशेष अधर्मपूर्ण बर्ताव करके उन्हें यहां से हटाया गया है। यदि तुम्हें धर्म के अनुकूल चलना है, यदि मेरा प्रिय करना है और यदि संसार में भलाई करनी है तो उन्हें आधा राज्य दे दो। द्रोणाचार्य ने कहा, राजा DHRITRASHTR सलाह लेने के लिए बुलाए हुए हितैषियों को उचित है कि वे ऐसी बात कहें जो धर्म, अर्थ और यश की प्राप्ति कराने वाली हो। यह हम परंपरा से सुनते आए हैं। तात, मेरी भी वही सम्मति है जो महात्मा भीष्म की है। कुंती के पुत्रों को आधा राज्य बांट देना चाहिए। यही परंपरा से सही धर्म है।
भारत, द्रुपद के पास शीघ्र ही कोई प्रिय वचन बोलने वाला मनुष्य भेजा जाए और वह पांडवों के लिए बहुत से रत्नों की भेंट लेकर जाए। राजा द्रुपद के पास बहू के लिए वर पक्ष की ओर से उसे धन और रत्न लेकर जाना चाहिए। भारत, उस पुरुष को राजा द्रुपद और धृष्टद्युम्न के सामने बार बार यह कहना चाहिए कि आपके साथ संबंध हो जाने से राजा DHRITRASHTR और दुर्योधन अपना बड़ा अभ्युदय मान रहे हैं और उन्हें इस वैवाहिक संबंध से बड़ी प्रसन्नता हुई है। इसी प्रकार वह कुंती और माद्री के पुत्रों को सांत्वना देते हुए बार बार इस संबंध के उचित और प्रिय होने की चर्चा करें। राजेंद्र, वह आपकी आज्ञा से द्रौपदी के लिए बहुत से सुंदर सुवर्ण में आभूषण अर्पित करें। भरत श्रेष्ठ, द्रुपद के सभी पुत्रों, समस्त पांडवों और कुंती के लिए भी जो उपयुक्त आभूषण आदि हों, उन्हें भी वह अर्पित करें। इस प्रकार उपहार देने के पश्चात पांडवों सहित द्रुपद से सांत्वनापूर्ण वचन कहकर अंत में वह पांडवों के हस्तिनापुर में आने के विषय में प्रस्ताव करे। जब द्रुपद की ओर से पांडव वीरों को यहाँ आने की अनुमति मिल जाए, तब एक अच्छी सी सेना साथ ले दुशासन और विकर्ण पांडवों को यहाँ ले आने के लिए जाएँ। यहाँ आने के पश्चात वे श्रेष्ठ पांडव आपके द्वारा सदा आदर सत्कार प्राप्त करते हुए प्रजा की इच्छा के अनुसार वे अपने पैतृक राज्य पर प्रतिष्ठित होंगे। भरतवंशी महाराज, आपको अपने पुत्रों और पांडवों के प्रति उपर्युक्त व्यवहार ही करना चाहिए। भीष्म जी के साथ मैं भी यही उचित मानता हूँ। कर्ण बोले, महाराज, भीष्म जी और द्रोणाचार्य को आपकी ओर से सदा धन और सम्मान प्राप्त होता रहता है। इन्हें आप अपनी अंतरंग सुहृद समझकर सभी कार्यों में इनकी सलाह लेते हैं। फिर भी यदि ये आपके भले की सलाह ना दें और इससे बढ़कर आश्चर्य की बात और क्या हो सकती है? जो अपने अंतःकरण के दुर्भाव को छिपाकर दोषयुक्त हृदय से कोई सलाह देता है, वह अपने ऊपर विश्वास करने वाले साधु पुरुषों के अभिष्ट कल्याण की सिद्धि कैसे कर सकता है? मित्र भी अर्थ संकट के समय अथवा किसी काम की कठिनाई आ पड़ने पर ना तो कल्याण कर सकते हैं, न अकल्याण ही। सभी के लिए दुख या सुख की प्राप्ति भाग्य के अनुसार ही होती है। मनुष्य बुद्धिमान हो या मूर्ख, बालक हो या वृद्ध, तथा सहायकों के साथ हो या असहाय, वह देवयोग से सर्वत्र सब कुछ पा लेता है। सुना है, पहले राजगृह में अम्बुवीच नाम से प्रसिद्ध एक राजा राज्य करते थे। वे मगध राजाओं में से एक थे।
उनकी ओर भी इंद्रिय कार्य करने में समर्थ नहीं थी। वे श्वास के रोग से पीड़ित हो एक स्थान पर पड़े पड़े लंबी साँसें खींचा करते थे। अतः प्रत्येक कार्य में उन्हें मंत्री के ही अधीन रहना पड़ता था। उनके मंत्री का नाम था महाकर्णी। उन दिनों वही वहाँ का एकमात्र राजा बन बैठा था। उसे सैनिक बल प्राप्त था। अतः अपने को सबल मानकर राजा की अवहेलना करता था। वह मूढ़ मंत्री राजा के उपयोग में आने योग्य स्त्री, रत्न, धन तथा ऐश्वर्य को भी स्वयं ही भोगता था। वह सब पाकर उस लोभी का लोभ उत्तरोत्तर बढ़ता गया। इस प्रकार सारी चीज़ें लेकर वह उनके राज्य को भी हड़प लेने की इच्छा करता था। यद्यपि राजा संपूर्ण इंद्रियों की शक्ति से रहित होने के कारण केवल ऊपर को सांस ही खींचा करता था, तथापि अत्यंत प्रयत्न करने पर भी वह दुष्ट मंत्री उनका राज्य न पा सका। यह बात हमने सुन रखी है। राजा का राजत्व भाग्य से ही सुरक्षित था, उनके प्रयत्न से नहीं। अतः भाग्य से बढ़कर दूसरा सहारा क्या हो सकता है? महाराज, यदि आपके भाग्य में राज्य बंधा होगा तो सब लोगों के देखते देखते वह निश्चय ही आपके पास रहेगा। और यदि भाग्य में राज्य का विधान नहीं है तो आप यज्ञ करके भी उसे नहीं पा सकेंगे। राजन, आप समझदार हैं। अतः इसी प्रकार विचार करके अपने मंत्रियों की साधुता और असाधुता को समझ लीजिए। किसने दूषित हृदय से सलाह दी है और किसने दोष शून्य हृदय से, इसे भी जान लेना चाहिए। द्रोणाचार्य ने कहा, ओ दुष्ट, तू क्यों ऐसी बातें करता है? ये हम जानते हैं। पांडवों के लिए तेरे हृदय में जो द्वेष संचित है, उसी से प्रेरित होकर तू मेरी बातों में दोष बता रहा है। कर्ण, मैं अपनी समझ से कुरुकुल की वृद्धि करने वाली परम हित की बात कहता हूँ। यदि तू इसे दोषयुक्त मानता है तो बता, क्या करने से कौरवों का परम हित होगा? मैं अत्यंत हित की बात बता रहा हूँ। यदि उसके विपरीत कुछ किया जाएगा तो कौरवों का शीघ्र ही नाश हो जाएगा। ऐसा मेरा मत है। महाराज DHRITRASHTR ने भीष्म, द्रोणाचार्य, कर्ण सबकी बात सुनी। द्रोणाचार्य ने क्या निर्णय लिया? क्या उन्होंने पांडवों को बुलाया अथवा नहीं? जानते हैं अगले अध्याय में।